आज हम बनाएँगे ताज़ा हरे मटर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। सर्दियों में मटर बहुत ही बढ़िया आ रहे हैं और उससे हम ये सब्ज़ी बनाएँगे जो बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका श्याम रसोई में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। हरे मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप ताज़ा मटर लिए हैं। एक साइड में हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। हम मटर के दाने पानी में डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा उबाल कर लेंगे ताकि ग्रेवी में पकने में टाइम ना ले। आधा चम्मच नमक डालकर मिक्स करेंगे और एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही पानी में उबाल आएगा, गैस की आंच को बंद कर दीजिए और मटर को एक चलने में निकाल लीजिए। मटर को एक उबाल आने तक उबालने से हल्के से सॉफ्ट हो जाते हैं। ग्रेवी के लिए हमने यहाँ दो टमाटर, पाँच से छः काजू लिए हैं, जिसे मैंने 10 मिनट गर्म पानी में भिगा दिया था। एक हरी मिर्च ली है। इन सभी को काट कर हम मिक्सर के जार में डाल लेंगे और इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट हमने यहाँ एक प्याज लिया है, बारीक कटा हुआ। पाँच से छः छोटी वाली लहसुन की कली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा है। अदरक और लहसुन को हम क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो। फाइनल सब्ज़ी बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने यहाँ तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल के गर्म होते ही हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग और एक इलायची। इन्हें तेल में डाल दीजिए और 10 सेकेंड के लिए भून लीजिए ताकि तेल में इनकी अच्छी खुशबू हो जाए। जैसे ही मसाले भून जाएँगे, सबसे पहले हम प्याज डालेंगे और प्याज को मीडियम आंच पर हल्का सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। प्याज को हमने दो मिनट के लिए भुना है और अब हम इसमें क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन डाल देंगे। इसे भी हम प्याज के साथ दो मिनट के लिए अच्छे से भुनेंगे या जब तक इनका कच्चापन नहीं निकल जाता है। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून गई हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। गैस की आंच को लो कर दीजिए। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। अब हम इन मसालों को प्याज के साथ भून लेंगे लो गैस पर। तो देखिए मसालों को हमने भून लिया है। अब हम इसमें टमाटर काजू वाला पेस्ट डाल देंगे। काजू डालने से ग्रेवी को बहुत बढ़िया टेक्सचर मिलता है, टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। तो मैं पूरी सब्ज़ी के हिसाब से ही इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब हमें ग्रेवी को तब तक पकाना है जब तक कि इनके किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। ढककर पका लीजिए, लो गैस पर पकाइएगा और बीच-बीच में हमें इसे चला लेना है, वरना ये तले में लग सकता है क्योंकि हमने इसमें काजू डाला है। तो आप इसे बीच में ज़रूर चला लीजिएगा। फिर से ढक दीजिए। ग्रेवी को पकाते हुए हमें लगभग सात से आठ मिनट हो गए हैं। मैं इसे एक मिनट के लिए हाई गैस पर और पका लेती हूँ कंटिन्यू चलाते हुए। और ये देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छे से पक गया है। तो इस वक्त हम इसमें ये मटर के दाने डाल देंगे। अब हम मटर को ग्रेवी के साथ पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर को एक उबाल आने तक पका लेने से ग्रेवी में पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके गर्म पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। यदि आपको ज़्यादा रस चाहिए तो आप इसमें ज़्यादा पानी डाल दीजिएगा। मैं इसे बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बना रही हूँ, जो लटपट वाली ग्रेवी आती है वैसा ही बना रही हूँ। और अब हम इसे ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर मटर के सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। तो देखिए हमें इसे पकाते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं और बीच में मैंने दो तीन बार इसे चला दिया था। तो पहले हम चेक करेंगे कि मटर सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। यदि मटर सॉफ्ट नहीं होते हैं तो आप इसे और तीन चार मिनट के लिए पकाइएगा। मटर सॉफ्ट हो गए हैं तो बस अब हम इसमें दो बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम डालेंगे। यदि आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो घर में जो दूध आता है उसकी मलाई भी डाल सकते हो। एक छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी और एक चम्मच किचन किंग मसाला डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स यकीन मानिए मेरे पूरे घर में बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसकी। हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक मिनट और पकाएंगे। मुझे ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें एक चौथाई कप पानी और डाल देती हूँ। गर्म पानी डाला है मैंने और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को बाद में भी गर्म पानी डालकर एडजस्ट कर सकते हो। तो ये लीजिए हमने एक मिनट और पका लिया है और हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। हरा धनिया डालकर मिक्स करेंगे और गैस की आंच को बंद कर देंगे। आप इसे पूरी पराठा किसी के भी साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।